नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। होलिका दहन के दिन एक चीज जरूर खा लेना, पूरे साल जमकर आएगा पैसा। आप सभी दर्शकों को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। होली का त्योहार आते ही मन में ढेर सारी खुशियाँ उमंगे आने लगती है और मन में उत्साह से भर जाता है, खुशियाँ मनाने लगते हैं। होली के त्योहार पर हम कुछ न कुछ जरूर उपाय और टोटके करते हैं ताकि हमारे लिए पूरे साल खुशियों से भर जाए और जीवन में सुख समृद्धि छा जाए और माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव हमारे ऊपर बरसती रहे। दोस्तों, इस बार होलिका दहन 28 मार्च 2021 दिन रविवार को मनाई जाएगी। दोस्तों, इस दिन का जो शुभ मुहूर्त होगा, जैसे कि होलिका दहन जलाने का, वह होगा शाम छह बजकर तैंतीस मिनट से शुरुआत होगी और रात्रि आठ बजकर पचपन मिनट पे समाप्ति होगी, यानी कि लगभग दो घंटे तेईस चौबीस मिनट पे आपको यह अग्नि जलानी होलिका दहन पर विशेष रूप से उपाय और टोटके करने हैं। अगर आप कुछ उपाय या टोटके करते हैं इस होलिका दहन के दिन तो जीवन में सुख समृद्धि यानी बढ़ती है। और दोस्तों, इस होलिका दहन पर ही नहीं बल्कि हम जब भी प्रत्येक वर्ष में यानी कि साल में एक बार होलिका दहन मनाई जाती है और यह फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है और इस बार यह पूर्णिमा तिथि 28 मार्च 2021 दिन रविवार को मनाई जाएगी। दोस्तों, इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में हम मनाते हैं। और दोस्तों, कहते हैं कि हिरण्यकश्यप की बहन हिरण्यकश्यप के कहने पर प्रहलाद की जो बुआ है यानी कि होलिका, वह उन्हें जलाना चाहती थी, लेकिन प्रहलाद की भक्ति के आगे उसको हार माननी पड़ी और होलिका जलकर राख हो गई। और दोस्तों, प्रहलाद का बाल भी बांका नहीं हुआ। अब भक्ति के आगे यानी कि भक्ति की जो शक्ति है उसका प्रतीक रूप में हम हर साल होली के रूप में मनाते हैं। होलिका दहन बहुत ही पवित्र चीज मानी जाती है। होलिका दहन के दिन हम कुछ न कुछ उपाय टोटके करते हैं जीवन में सुख समृद्धि पाने के लिए। क्योंकि दोस्तों, हमारा जो टॉपिक है आज का कि होलिका दहन के दिन एक चीज जरूर खा लेना ताकि पूरे साल जमकर आएगा पैसा। जी हाँ दोस्तों, अब होलिका दहन के दिन यानी कि आपको सिर्फ एक चीज खा लेना है ताकि जीवन में सुख समृद्धि बढ़ती रहे, धन की कमी कभी ना हो। वैसे भी आप कुछ न कुछ यानी कि उपाय टोटके करते रहते हैं। और इस दिन दोस्तों बहुत ही अच्छे शुभ योग और दुर्लभ राजयोग का निर्माण हो रहा है। होलिका दहन के दिन दोस्तों ध्रुव नाम का योग बन रहा है जो कि कई सौ वर्षों के बाद आया है। और साथ ही दोस्तों इस दिन अमृत सिद्ध योग और सर्वार्थ सिद्ध योग का भी बन यानी बनना जो कि काफी ज्यादा लाभदायक बन रहा है। और दोस्तों इस दिन राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है। गुरु और शनि का एक साथ मिलन मकर राशि में, तो वहीं सूर्य और मी शुक्र का मीन राशि में यानी युति होना और यहाँ पर अंगारक योग यानी कि राहु और मंगल का बनाना और दोस्तों साथ ही बुध देव भी मकर राशि में तीन ग्रहों की युति बनना। और सबसे खास बात यह है कि चंद्रमा कन्या राशि में यानी कि इस होलिका दहन पर यानी कि सूर्यदेव भी ब्रह्मा के साक्षी रहेंगे और कई तरह के राजयोग और धन योग बनने के कारण यह होलिका दहन बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण बन रही है। दोस्तों, इस होलिका दहन पर आप कुछ न कुछ ज़रूर टोटके उपाय करें, क्योंकि आप होलिका दहन के दिन जब अग्नि जलाने जाते हैं तो अपने साथ आप काला तिल ज़रूर लेकर जाइए। काले तिल को तीन बार उल्टे बार के सरसों, यो सरसों के दाने भी ले लीजिए, काला तिल भी चलेगा, यानी काली वस्तु होनी चाहिए, या काली उड़द भी आप ले सकते हैं। तो सर से तीन बार उल्टे बार के ग्यारह बार परिक्रमा करिए होलिका दहन की, जलती हुई प्रज्वलित अग्नि की, और उसमें डाल दीजिए। घर में सुख शांति बरकत सदैव धन धान से परिपूर्ण रहेंगे, धन की कमी कभी नहीं होगी। क्योंकि दोस्तों हमारा जो टॉपिक है आज का कि होलिका दहन के दिन एक चीज जरूर खा लेना तो पूरे साल जमकर पैसा आएगा। होलिका दहन के दिन चूँकि बहुत बड़ा त्योहार है, हम जश्न मनाते हैं, खुशियाँ मनाते हैं और बुराई पर अच्छाई के रूप में जश्न मनाते हैं। तो दोस्तों कुछ ना कुछ घर में बनता है, हमारे घर में बहुत सारी चीज़ें बनती है, गुजिया बनती है, खीर बनता है, सेवैया बनती है, यानी कई सारे चीज। वैसे गुजिया को कुछ लोग कुशली बोलते बोलते हैं, देहाती यानी गांव में कुशली बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें बनती है, यानी मिठाई बनती है, बहुत सारी चीज़ें बनती है, कुछ ना कुछ हम खाते हैं होलिका दहन पर, क्योंकि इस दिन त्यौहार बहुत बड़ा त्यौहार है और बड़े त्योहारों में कुछ ना कुछ यानी मीठी चीज़ें बनती है। तो इस दिन वैसे तो देखिए खाने का बहुत ज़्यादा प्रावधान है, लेकिन आप इस दिन विशेष रूप से क्या खाएं ये हम आपको बताएंगे, ताकि पूरे साल जमकर पैसा आए, सुख समृद्धि बने रहे, माता लक्ष्मी जी सदैव आपके घर में वास करें। यानी कि आपको ज़्यादा कुछ नहीं, बस कुछ न कुछ यानी कि जरूर खा ही लेना इस दिन। बहुत सारी चीज़ें आप मार्केट से लाएंगे, फल फूल लाएंगे, अनार लाएंगे, अंग, अंगूर और आप सेब लाएंगे, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन इस शुभ मुहूर्त पर जो कि अत्यधिक दुर्लभ महाशुभ संयोग बन रहा है इस होलिका दहन पर, इसलिए आपको यह एक चीज जरूर खा लेना है। वैसे उपाय भी कुछ ना कुछ छोटे मोटे टोटके तो जरूर करना चाहिए होलिका दहन पर, क्योंकि अग्नि जब आप जला ज, जाते हैं जलाने शाम के समय शुभ मुहूर्त पर, तो उस समय आप क्या करें कि आप थोड़ा सा गेहूं का चुकरा जो आटा यानी चालते हैं उसमें जो बचता है, और आप नमक मिला के और उसमें सरसों के दाने काले वाले मिला के और आप सर से तीन बार उल्टे बार के और घर के प्रत्येक सदस्यों से के सर से उल्टे बार के और उस अग्नि प्रज्वलित अग्नि में डाल दे तो बहुत चमत्कारिक लाभ होता है, जीवन में धन धान में वृद्धि होती है। अब चूंकि दोस्तों हमारा जो टॉपिक है एक चीज जरूर खा लेना, वो हम आपको बताते हैं। तो जैसे आपके घर में बनती है बहुत सारी चीज, सेवैया खीर बनती है, तो इस दिन आपको यानी कि खीर वगैरह तो खाते ही हैं, सेवैया भी खाते हैं, बहुत सारी चीजें बनती है, आप अंगूर लाते हैं वो खाते हैं, लेकिन इस दिन क्या खाना चाहिए ताकि पूरे साल जमकर पैसा आए। देखिए गुजिया जिसको कहते हैं कुशली गांव में, तो गुजिया जरूर इस दिन खा लेना, लेकिन अपने घर की खाना है, दूसरे के घर की नहीं खाना, ध्यान रखिए। दूसरे के घर की खाएंगे इस दिन तो दोष लगेगा। तो गुजिया यानी आपको जरूर खा लेना है। और आपको इस दिन काले वाले जो अंगूर मिलते हैं, आप मार्केट से लेकर आइए काले वाले अंगूर, वो आपको होलिका दहन के दिन जरूर खा लेना है।
यानी काले वाले अंगूर और आपको गुझिया ज़रूर इस दिन खाना है। अगर आप ये खा लेते हैं तो आपको जीवन में यानी बहुत सुख समृद्धि प्राप्त होगी। लेकिन खाना कब है? अब आपको देखें, जब ये शुभ मुहूर्त कब होता है, आपको शुभ मुहूर्त बता दें। आप चाहें तो दिन में भी खा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा जब होलिका दहन आप जलाने जाते तो उससे पहले खा कर जाइएगा। होलिका दहन जलाते समय मत खाइएगा, क्योंकि उस समय जो शुभ मुहूर्त है छह बजकर तैंतीस मिनट से लेकर और रात्रि आठ बजकर पचपन मिनट तक, इस समय आपको कुछ भी नहीं खाना है। उस समय दोष लगता है अगर कोई चीज खाते हैं तो आपको इससे पहले ही खा लेना है। खा के ही आपको अग्नि प्रज्वलित यानी अग्नि स्थान पर जाना है, होलिका दहन के स्थान पर जाना है। पहले ही खा लें, काला अंगूर खा लें, आप इस दिन खीर खा सकते हैं, लेकिन गुजिया जरूर खा लें। एक चीज यानी गुजिया और अंगूर, ये दो में से कोई भी एक चीज जरूर खा लेना है। इस दिन आप चाहें तो आप क्या करें कि इस दिन आप जैसे कि फल फूल में आप इस दिन अंगूर तो खाना ही है, अगर आपको काला वाला नहीं मिलता तो हरा वाला अंगूर भी खा सकते हैं। लेकिन इस दिन आपको क्या करना है, इस दिन आपको मिश्री, थोड़ी सी मिश्री ले लेना है, थोड़ी सी आपको इलायची एक ले लेना है और आपको उसमें यानी सौंफ ले लेना है थोड़ा सा, और उसमें आपको काला तिल भी ले लेना है। ध्यान रखिएगा, काला तिल थोड़ा सा आप ले लें, काला तिल कोई बात नहीं, थोड़ा सा ले लेना है नाम मात्र का। बस इन सबको मिला के आपको जरूर खा लेना है। यानी कि आपको होलिका दहन के दिन ये चीज जरूर खाना है, मिश्री, इलायची, काला तिल और आपको सौंफ मिला के खा लेना है। वैसे गुजिया खाने की बहुत विशेष रूप से फलदायी मान, यानी माना, माना जाता है। गुजिया अगर खाएंगे इस दिन और काला अंगूर खाएंगे या हरा वाला अंगूर भी खा सकते हैं। फलों में आप केला भी खा सकते हैं। साथ ही इस दिन आप चाहें तो आप सेब खा सकते हैं। बहुत सारी चीजें यानी कि जैसे कि आप खा सकते हैं, इससे आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी, जीवन में धन धान की वृद्धि होगी, माता लक्ष्मी सदैव घर में वास करेंगी। तो दोस्तों इस होलिका दहन के दिन ये चीजें जरूर खा लें ताकि पूरे साल आपको धन की कमी ना हो, छप्पड़ फाड़ के धन संपदा आएगा और साथ ही साथ जीवन में सुख समृद्धि बढ़ेगी। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय शनि।